आजकल कई लड़कियों और महिलाएं न्यूड लिपिष्टिक लगाना पसंद करती हैं क्योंकि इसते नैचरल लुक मिलता है हाला कि कुछ लड़कियों और महिलाँ को चाहकर भी न्यूड लिपिष्टिक में परफेक्ट लुक नहीं मिल पाता है इसका मुख्य करण उनके द्वारा खरीदा गया गलत न्यूड लिपिस्टिक सैड हो सकता है तो आईए आज की वीडियो में हम आपको बताते हैं कुछ ऐसी बाते हैं जिने ध्यान में रखकर अगर न्यूड लिपिस्टिक चुनी जाए तो ये आपको परफेक्ट लुक देंगी लेकिन वीडियो सुरू करने से पहले में एक छोटी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपको हमारे वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं अगर आप कभी भी अपने लिए न्यूड लिपिश्टिक खरीदने के लिए जाएं तो उस दोरान अपनी इसकिन टोन का ख्याल जरूर रखें उधारण के लिए अगर आपकी स्किन टोन ज्यादा गोरी है तो कारमेल पिंक सेड की लिपिश्टिक चुने यकीन मानिये इस तरह की टोन वाली महिलाव पर ये न्यूड सेड ज्यादा सूट करेगा वहीं जिसका स्किन टोन थोड़ा डार्क है उन्हें ब्राउन और रश्ट कलर के न्यूड सेड की लिपिश्टिक का चुनाव करना चाहिए अगर आप किसी न्यूड सेड लिपिश्टिक की खरिदारी के लिए किसी इस्टोर पर जाने वाली हैं तो इससे पहले आप उस लिपिश्टिक के वारे में अच्छी तरह से ओल्लाइन रिसर्च कर लें और जो आप खरिदने बाली हैं उससे जुड़े कुछ रीव्यू भी पढ़ लें इससे आपको दूसरों के अनुबाबों का पता चलेगा और आप लिपिश्टिक खरिदने के दोरान सही फैसला ले पाएंगी इसके अलावा बहतर होगा कि आप ओल्लाइन लिपिश्टिक खरिदने से बचें अगर आप सस्ते न्यूड शेट की लिपिश्टिक खरिदती हैं तो उनमें पैरावीन जैसे केमिकल होने की संभावना ज्यादा होती है जो होटों को नुखसान पहुचा सकते हैं ऐसे में लिपिश्टिक किसी ब्रैंडेट और भरोस्वन बाली कमपनी से ही खरिदी चाहिए वे लिपिश्टिक बनाते समय अलग-अलग नियमों का पालन करती हैं और लिपिश्टिक की टेस्टिक भी करती हैं लोकल लिपिश्टिक बनाते समय ऐसा कुछ नहीं किया जाता है इन दिनों बजार में कई तरह के न्यूट लिपिश्टिक उपलब दें जैसे क्रीम टेक्सर वाली लिपिश्टिक, मेट टेच लिपिश्टिक, फास्ट फिनिसिंग लिपिश्टिक और सिमर लिपिश्टिक आदी इसलिए बहतर होगा कि आप अपने ज़रूत के हिसाफ से ही लिपिश्टिक खरीदे एक अच्छी और ब्रांडेर लिपिष्टिक की पहली निसानी होती है कि वह कितनी देर तक तिकती है यानि इस्तिमाल करने के कितने घंटे बाद आपको उसे टचप करने की जरुरत नहीं पड़ती अगर आपकी लिपिष्टिक को हर एक से डेर घंटे या हर वार पानी पीने के बाद टच अप करना पड़ता है तो इसका मतलब है कि आपकी लिपिष्टिक अच्छी नहीं है एक अच्छी लिपिष्टिक साथ से आठ घंटे आराम से चलती है इसे नहीं आपको लोंग लाश्टिक लिपिश्टिक ही खरीदनी चाहिए तो दोस्तो ये थे कुछ ऐसी महत्यपून बातें जिने ध्यान में रखकर अगर आप न्यूड लिपिश्टिक का चुनाब करती हैं तो ये आपको एक परफेक्ट लुक देंगी तो दोस्तो ये बातें आपको कैसी लगी नीचे कमेंट करके हमें जरू बताना और ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरू करें तो मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में तबते के लिए अपना खयाल लखें जहिंज जभारत